जैसन तोहरी टोपिए दरोगा बाबू वैसन हमरी ओढ़निया, तोहरे ही नामे कई दिहले बानी आपन चढ़ल जवानिया, ए दरोगा बाबू।
तो आज हमारे साथ वो मौजूद हैं जिनके दीवाने यूपी से बिहार तक मौजूद हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रिंकू घोष मैम की और उनके साथ मौजूद है सबकी प्यारी अनमोल। तो आइए इनसे बात करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you so much, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
ओके, तो पहले तो बताइए ये ब्यूटीफुल सा जो कॉन्सेप्ट है शो में और साथ में आपका आना कितना शो के लिए लाभदायक होने वाला है और किस तरीके से आपका ट्रैक हमें देखने को मिलने वाला है?
जैसे कि uh, मेरा हमेशा एक इमेज रहा है भोजपुरी में, you know, positive women, नारी प्रधान और वुमेन सेंट्रिक फिल्म में और uh, सब चीज़ों में। तो ऑब्वियसली जहाँ अनमोल के साथ इतना कुछ हो रहा है तो रिंकू घोष को तो आना ही था, बट एक डिफरेंट किरदार में। यहाँ मैं जैसे कि आपको दिख रहा है राजमाता, और मैं एक न, आ, समाज सेविका हूँ और नारी सशक्तिकरण को लेकर के आगे बढ़ती हूँ। और वहीं पर अनमोल एक बड़ी दुविधा से गुज़र रही थी और मैं इसके, इसको बचाती हूँ और इसे प्रोत्साहित करती हूँ और कहती हूँ कि तुम्हें अपने आत्मसम्मान के लिए लड़ना है और तुम कुछ अलग नहीं हो, तुम नॉर्मल हो, हम जैसी हो। और अपने जो ये ड्वार्फिज्म है या इसका जो तुम्हारा जो कद छोटा है वो सिर्फ तुम्हारा कद छोटा है और फिज़िकली, सिर्फ फिज़िकली तुम्हारा कद छोटा है, बाकी तुम्हारी, तुम चाहो तो आसमान छू सकती हो, तुम्हारा आत्मसम्मान उतना बड़ा है। तो मैं उसे उसकी पहचान दिलाना चाह रही हूँ, उसे लड़ने सिखा रही कि तुम, तुम्हारा वजूद है और अपने वजूद को पहचानो, that's it. तो ये, ये मेरा वो आके इसे सब बूस्टअप करना है।
ओके, और साथ ही अनमोल आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि ये जब कंसेप्ट इस तरीके का है जो हम जनरली देखते नहीं हैं, कुछ नया लाया गया है, तो जब आपके पास ये ऑफ़र किया गया तो उस समय आपका रिएक्शन कैसा था कि ये कुछ करना है, कुछ अलग होगा, कुछ मज़ा आएगा?
Hi, this is Juhi Aslam. मैं एक्चुअली खुद अ, अपने यानी कि मेरे जैसे जो लोग हैं जो मुझसे इंस्पायर्ड हैं ऑलरेडी और जो होना चाहते हैं, तो उनके लिए मुझे एक मैसेज देने का ज़रिया मिलता है, तो मुझे बहुत खुशी मिलती है कि इसके ज़रिए हम आप तक एक मैसेज पहुंचा सकते हैं कि लड़कियों को, यानी कि मेरे या फिज़िकल हैंडीकैप्ड या और कोई भी कमी है, या लड़कियां जो अपने आप को बहुत आ, ये सोचती हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते, तो मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ करना चाहिए उन लोगों के लिए ताकि उन लोगों में कॉन्फिडेंस आए। और मैं हमेशा यही कहती हूँ कि आप कोई भी कमी है अगर तो उसको अपनी ताकत बनाएं। और इतने सारे, इस शो की बात करती हूँ मैं, इतने सारे अत्याचार सहने के बाद मैम की एंट्री हुई है, फाइनली कोई मेरे लिए लड़ रहा है मेरे परिवार से, तो मुझे उस चीज़ की बहुत खुशी है। और मैम भी मुझे रिंकू मैम भी मुझे इस शो में मेरे परिवार में जगह दिलाने के लिए आई हैं। देखते हैं क्या होता है अनमोल के साथ।
ओके, और क्योंकि आपने रिंकू मैम के आने की बात की और वैसे हमने रिंकू मैम का इंस्टाग्राम देखा है, काफ़ी रील्स में रिंकू मैम बनाती, तो आपके साथ क्या अब तक कुछ रील वील बनी है?
यस, आज ही हमने एक रील बनाई है पानी का। एक्चुअली हमारा सीन था तो हमने कहा पहले भीग जाएंगे तो उससे पहले एक रील बना लेते हैं, तो फटाफट हमने रील बनाई थी।
ओके मैम, आप बताइए कि ये जो रील्स आपके हम देखते रहते हैं लगातार, तो ये इंस्टाग्राम पर कितना एक्टिव रहती हैं और कितना टाइम दे पाती हैं?
See, I tell you very frankly, आज के ज़माने में ना, सब कहते हैं social media is very important. Yes, definitely important है, बट uh, मुझे ऐसा लगता है कि मैं इंस्टाग्राम को अपने अपने एक फ़न तरीके से देख रही हूँ। मैं नॉट कि भाई आ, क्या है, कितना है, कितना आगे जा रहा है, कितना नहीं। जो रील मुझे पसंद आता है मैं वो करती हूँ। मुझे ये भी नहीं पता कि ट्रेंडिंग है कि नहीं है। मुझे कोई चीज़ अच्छा लगता है मैं उस पर करती हूँ। बट मुझे पता है बुरा इस बात पे लगता है when people जज यू कि आपके कितने फॉलोअर्स हैं, आप इतनी आप इतनी बड़ी स्टार हैं और आपके फॉलोअर्स इतने कम हैं। या इनफैक्ट मेरे आ, आ, पिछले साल ही मुझे एक ब्लू टिक मिला। मैंने कहा ब्लू टिक नहीं है, क्या that that mean कि I am not a celebrity? और मतलब मुझे थोड़ा सा ये अटपटा सा लगता है when people जज you. When कई बार मुझे कास्टिंग डायरेक्टर्स ये बोलते हैं कि आपके कितने फॉलोअर्स हैं। मैंने कहा मेरे फॉलोअर्स डिसाइड करेंगे मेरे बीस साल के करियर को। तो ये सारी चीज़ें मैं I take social media as my pastime, like it's it's a nice fun way to connect with my audience, with my fans. तो it's not for my for boosting my career. Instagram से मेरा करियर बूस्ट नहीं होगा, मेरा करियर मेरे काम से ही बूस्ट होगा। So Instagram is just for fun. I I make reels जो मुझे अच्छा लगता है, मुझे मज़ा आता है, जब मुझे टाइम मिलता है और जब मेरा मूड करता है, सबसे इम्पॉर्टेंट <laughs> तो वो हो सकता है वो मूड चार पाँच दिनों के बाद आए, महीने भर के बाद आए या रोज़ आए। So it is all about just fun, that's it.
तो जो अभी आपने एक बात कही, बहुत खूबसूरत सी बात कही, और साथ ही क्योंकि आपका इत-, एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा है तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि अपनी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ में वो मैनेजमेंट कितना ज़रूरी है और किस तरीके से आप ये करती आई हैं इतने सालों से।
See, it's very important कि आप दोनों को बैलेंस करो, because परिवार भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इंपॉर्टेंट काम है। तो मैं इतना कोशिश करती हूँ कि जब भी बिजी स्केड्यूल से मुझे टाइम मिले तो I completely I am a I am a आप बोल सकते हो मैं घर की घर की कीड़ा हूँ मैं, मुझे मुझे घर चाहिए उसके बाद। और मैं आ, उस वक्त मेरा सिर्फ only and only it's dedicated to my family. और जब भी वक्त मिलता है, और सबसे इम्पोर्टेंट जो मैं ये करती हूँ वो है मेरा, जैसे पैकअप होता है, I am cut, I cut off myself from my किरदार। फिर मैं और रिंकू घोष नहीं रहती हूँ, मैं सिर्फ रिंकू रह जाती हूँ, जो अपने परिवार में जाती है, अपने पति के पास जाती है, खाना भी बनाती है, बर्तन भी मांजती है, और सुबह उठ के पूजा देके घर भी वापस काम पे भी आती हूँ। एंड जब जैसे ही सेट पे एंटर करती हूँ, that that's because I become I become Rinku Ghosh. So I it's very very important कि मैं अपने सेलिब्रिटी स्टेटस या अपने करियर को यहीं छोड़कर वापस अपने घर जाऊँ। सो that is, मतलब मैं हमेशा से ये करती आई हूँ अभी तक। So that's how manage myself and it keeps me grounded, मुझे ज़मीन से जुड़ा रखता है ये चीज़। सो uh, मेरी भोजपुरी फिल्म के 20 साल अभी इस साल कंप्लीट हो जाएंगे। सो, मैं अपने एक बहुत ही फेमस uh, uh, कहते हैं पहला ब्लॉकबस्टर फिल्म जो मेरा था, दरोगा बाबू I love you, Manoj Manoj ji के साथ, तो उसी फिल्म का जो सबसे हिट ट्रैक रहा जो सबको पता है, दरोगा बाबू I love you. जैसन तोहरी टोपिए दरोगा बाबू वैसन हमरी ओढ़निया, तोहरे ही नामे कई देहले बानी आपन चढ़ल जवानिया, ए दरोगा बाबू I love you I love you.
तो आज सबको पहली बार पता चला होगा कि रिंकू जी इतना खूबसूरत गाती भी हैं, तो <laughs> खूबसूरत गाती।
वाकई बहुत अच्छा गाया है।
ओके,
मैंने भी पहली बार भोजपुरी सॉन्ग सुना है इतनी पास से।
आपको कोई आता है भोजपुरी सॉन्ग? कोई भी सॉन्ग एक हो जाए।
हमको भोजपुरी का बाहर नहीं पता, हमको पता ही नहीं है भोजपुरी क्या होता है। I am Indian television actor actually.
Okay, तो, अ, साथ ही आपसे हम जानना चाहेंगे अनमोल कि, अ, जब इसी, इस तरह किसी, अ, बड़, कोई बड़ा आपके साथ हो, सिखाने वाला हो, तो उनसे क्या कुछ आप सीखने के लिए रहता है? जब, जब से रिंकू मैम आई हैं तब से उनसे आपने क्या कुछ सीखा है और वो एनवायरनमेंट कितना बदल जाता है?
बहुत फ़र्क पड़ता है किसी सीनियर के साथ और मैम के साथ। तो मैंने कल फर्स्ट डे था हमारा एंड आज हमारे सीन हुए, तो उसके बाद मुझे लगा कि मुझे बहुत अच्छा और कंफर्ट फील हुआ मैम के साथ शूट करने में एंड बहुत सीखने को मिला। एक्चुअली मैं पानी से बहुत डर लगता है मुझको, तो मैम ने बहुत सपोर्ट किया और लास्ट में मैंने वो शॉट दिए जो मैं खुद इमेजिन नहीं कर सकती थी, पानी के अंदर जाना एंड बाहर आना, तो वो मैम की वजह से ही <laughs> पॉसिबल हो पाया है।
ओके, तो हम उम्मीद करते हैं कि, अ, इन दोनों का सफ़र शो में इसी तरीके से बढ़ता चला जाए, इसी तरीके से लोग इन्हें प्यार देते रहें। तो जाते जाते आप लोगों से चाहेंगे कि आप अपने दर्शकों से क्या कहना चाहती हैं?
बस हमारी अनमोल को इसी तरह से प्यार देते रहिए और हमारी बेटी अनमोल है ना, हमारी प्यारी अनमोल।
या बेटी हमारी अनमोल।
सो सो अनमोल बिल्कुल अनमोल है और बहुत अच्छा, बहुत अच्छा शो है और ऐसे शो को हम लोगों को आगे हमेशा बढ़ाना चाहिए because ये एक मैसेज है, सिर्फ एक टीवी सीरीज़ नहीं है, एक टीवी सीरियल नहीं, एक मैसेज है हमारे समाज के लिए।
या।
तो ये शो को डेफिनेटली सबको आगे बढ़ाना चाहिए। So best of luck.
Cameraman Sunil Kankriyal के साथ कुणाल उपाध्याय, Aaj Tak।
हम तो लेकर ही आते हैं आपके लिए 24/7 एंटरटेनमेंट। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, आपको पता है आपको क्या करना है, आप इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप यही वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें।